अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। आज की इस वीडियो में एक और सोसाइटी के हवाले से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। ये उस सोसाइटी का इंट्रोडक्टरी वीडियो है। सबसे पहली वीडियो मैं बना रहा हूँ सोसाइटी की डिटेल्स के हवाले से कि कौन से कुछ पॉइंट्स होते हैं जिनको मद्देनज़र रखें तो आपको किसी भी सोसाइटी की पूरी आप रिकॉर्ड चेक करना चाहें तो उन पांच पॉइंट्स से आप सारे रिकॉर्ड को टैली कर सकते हैं। और उन पांच पॉइंट्स के जो पहला पॉइंट है, नंबर वन इज़ के what is the location of that certain society, number two who is the developer of that certain society, number three what were the launch prices in that certain society, number four is के what are the current prices in that certain society, and number five is के what is the current status of development in that certain society. सबसे पहले बात करें जिस सोसाइटी का नाम है rudn enclave, और rudn enclave की सबसे अगर पहली बात की बात करें कि what is the location of RUDN Enclave. RUDN Enclave की लोकेशन की अगर बात करें तो rudn enclave Rawalpindi सदर से अराउंड फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स की ड्राइव पे है। और ये जो जरार कैंप है, एक आर्मी की इंस्टॉलेशन उसके पास वाक़ है। और जो नया रिंग रोड का लेआउट प्लान आ रहा है, उस लेआउट प्लान के मुताबिक रिंग रोड जो है बिल्कुल इसके सेंटर से गुजरता है rudn enclave के। rudn enclave की लोकेशन इस लिहाज से भी काफ़ी ज़्यादा मार्केट में प्रोमिनेंट है और प्रोमिनेंट होने की जो सबसे की रीज़न है वो इसकी लोकेशन है कि रिंग रोड से एडजेसेंट होना इस सोसाइटी को काफ़ी ज़्यादा प्राइम बनाता है। अब बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि रिंग रोड जो है वो आ, मैं अगर इसकी रिंग रोड की हिस्ट्री की बात करूं तो first time ring road Rawalpindi की जो अप्रूवल की बात आई थी that was in 1997, then 2003 में इसके अप्रूवल की बात आई थी, then 2007 में, then फिर 2014 में, फिर 2020 में लास्ट ईयर इसके अप्रूवल तकरीबन फाइनल हो गया था, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने वाली थी बट कुछ कंफर्म नहीं हो पाया था। बट इस 2021 में twenty fifth of December there is a sheer possibility कि पीएम इमरान खान इस रिंग रोड का इफ्तिताह कर देंगे। और रिंग रोड के जो स्टॉप्स होंगे, जो पहला स्टॉप है रेडियो पाकिस्तान जीटी रोड के ऊपर, उससे स्टार्ट होगा, second stop is Chakbeli, third stop is Adiala road, fourth stop would be Chakri road and fifth stop would be Thalian interchange. अब रिंग रोड इसके सेंटर से जब गुजरेगा तो अभी सोसाइटी की जो अडियाला रोड की लोकेशन की प्रोमिनेंसी है वो उस तरह से ज़्यादा नहीं है, इसलिए इसकी प्राइसेस भी बहुत ज़्यादा रीज़नेबल हैं, यानी मोर देन रीज़नेबल हैं। और जब इसकी रिंग रोड की लोकेशन यहाँ से रिंग रोड एक प्रॉपरली कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगी यहाँ से पास करेगा, उसके बाद इसकी location one of the most prime location in the domain of Rawalpindi and Islamabad बन जाएगी। तो इस लिहाज से लोकेशन का जो पॉइंट है वो मद्देनज़र रखने के लिए बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि पहला पॉइंट है लोकेशन का, लोकेशन ही सोसाइटी की डिसाइड करती है कि सोसाइटी का फ्यूचर क्या होगा। तो रिंग रोड की लोकेशन की वजह से, रिंग रोड की अलाइनमेंट की वजह से जो rudn enclave की लोकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाती है। नंबर टू इज़ कि who is the developer और who is the owner, कि जिसकी जेब में आपके पैसे जाएंगे, कि जिसकी काफ़ी ज़्यादा हिस्ट्री मैटर करती है। बट इन इन सिंपल वर्ड्स के rudn enclave की डेवलपर की हिस्ट्री क्या है, उनके S R M C O सरामको इस डेवलपर का नाम है, जिन्होंने इससे पहले rudn enclave से पहले भी कुछ प्रोजेक्ट्स डिलीवर किए हैं, बट वो मल्टी स्केल के प्रोजेक्ट नहीं थे, बट एक डेवलपर की मार्केट में प्रेजेंस ज़रूर मौजूद है। जिस तरह मैं अगर लेट से किसी और डेवलपर का नाम लूँ, डीएचए का नाम लूँ, बहरिया टाउन का नाम लूँ, स्मार्ट सिटी का नाम लूँ, तो इनके जो डेवलपर्स हैं इनके पीछे ओनरशिप जो है वो बड़े ब्रांड्स की है। जैसे डीएचए के केस में आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट, जैसे बहरिया केस में मलिक रियाज, जैसे capital smart city केस में एचआरएल, इस तरह बड़े नाम है। जैसे आप नोवा सिटी की बात कर लें, नोवा सिटी के बैक साइड पे जो है वो एक कंपनी है जिसने ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट डिलीवर करके मोटरवे के ऊपर दिखाया हुआ है। तो इस तरह इस कंपनी के प्रोजेक्ट्स हैं पास्ट में rudn enclave के, बट वो उस तरह से प्रोमिनेंसी उनकी नहीं है, इसलिए इसके रेट्स भी मोर देन रीजनेबल ऑफर किए जा रहे हैं। तो rudn enclave की जो डेवलपर की हिस्ट्री है वो मार्केट में एक अच्छी रेपुटेशन के साथ है, बट अभी उनके जो प्रोजेक्ट्स डिलीवर होंगे rudn enclave की लोकेशन की वजह से जब रिंग रोड रावलपिंडी कंप्लीट होगा तो काफ़ी ज़्यादा एक प्रोमिनेंट लोकेशन का प्रोजेक्ट बन जाएगा। मेरा ख्याल है कि rudn enclave को रावलपिंडी के डोमेन में एटलीस्ट सबसे प्रोमिनेंट लोकेशन मिल जाएगी with the construction of Rawalpindi ring road, जो रावलपिंडी और Islamabad दोनों के लिए खैर एक शहरा का काम करेगा, क्योंकि जितना ट्रैफिक का फ्लो रिंग रोड ना होने की वजह से Islamabad एक्सप्रेस वे पे है, देन कश्मीर हाईवे, जिसका श्रीनगर हाईवे, इन दोनों रोड्स का जितना प्रेशर बेयर करते हैं, दोनों पब्लिक रोड्स हैं, तो वो मेरा ख्याल है सारा प्रेशर डिवाइड हो जाएगा रिंग रोड की वजह से। तो जिसका सबसे बड़ा बेनिफिट जो है वो इसको मिलेगा आप कह लें कि rudn enclave को। रिंग रोड की लोकेशन से हट के इसका जो एक बड़ा डेवलपर से हट के रिंग रोड की लोकेशन का एक और पॉइंट है कि ये बहरिया फेज़ एट एक्सटेंशन के बिल्कुल सामने वाक़ है। तो बहरिया फेज़ एट में अगर आप जाते हैं तो आपको इस टाइम दस मरले का जो प्लॉट है अराउंड साठ से सत्तर लाख का develop ready for possession plot मिलता है। सात मरले का प्लॉट देखते हैं तकरीबन चालीस से पचास, पचपन, साठ लाख का प्लॉट है। इवन तो कुछ प्लॉट्स की तो ऐसी लोकेशंस हैं कि वो एक करोड़ की वैल्यू को टच कर रही हैं। तो इस लिहाज से इसकी बिल्कुल उसके अपोजिट साइड पर होना तो काफ़ी ज़्यादा इसको लोकेशन की प्रोमिनेंसी मिल जाती है। नंबर थ्री इसके what were the launch prices in RUDN Enclave. RUDN Enclave में अब step by step different blocks launch किए गए, बट आज की डेट में जो ब्लॉक ज़्यादा प्रोमिनेंट है दैट इज़ एग्जेक्टिव ब्लॉक, जहाँ पे सात मरला का प्लॉट आपको जो है वो मिल जाता है अराउंड एटीन लाख रुपीज़ का पुराने रेट पे, थोड़ा मिनिमलिस्टिक सा प्रॉफिट है उस पर। उसके बाद दस मरला प्लॉट की बात करें तो तेईस लाख पचहत्तर हज़ार का प्लॉट है, थोड़े बहुत प्रॉफिट के साथ आपको अच्छे बेनिफिट के साथ मिल जाता है। कनाल का प्लॉट ओल्ड रेट पर अवेलेबल है, थोड़े बहुत प्रॉफिट के साथ आप ओल्ड रेट प्लॉट बाय कर सकते हैं। और इन प्लॉट्स के साथ जब आप इनकी प्रोक्योरमेंट करते हैं तो इसकी प्रोक्योरमेंट के साथ आपको एक प्रॉपरली प्लॉट, रिसेंटली जो ब्लॉक्स लॉन्च किए गए थे पहले ब्लॉक, उनमें तो विद प्लॉट नंबर आपको ब्लॉक्स मिलते थे। अभी आपको ब्लॉक जो उनकी बाद में बैलेटिंग होगी, बट इन एनी केस जो एग्जेक्टिव ब्लॉक है, जो करंट इसकी इन्वेंट्री अवेलेबल है मार्केट में, उस ब्लॉक की प्रोमिनेंसी ये है कि रिंग रोड के जो rudn enclave का एंट्रेंस गेट है उसके बिल्कुल सामने बनता है, तो इस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट ब्लॉक बन जाएगा एग्जेक्टिव ब्लॉक। नेक्स्ट पॉइंट इसके what are the current prices. अब जो करंट प्राइस रिवाइज होके सात मरला, दस मरला, बारह मरला और जो कनाल के प्लॉट्स हैं उनकी प्राइस रिवाइज हो चुकी हैं और नई प्राइसेस पिछली प्राइसेस से ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट ज़्यादा हैं। अगर बात करें लास्ट एंड फाइनल पॉइंट की, what is the current status of development of RUDN Enclave and what is the legal status of RUDN Enclave. अब rudn enclave का जो करंट स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट है वो rudn enclave का उस तरह से डेवलपमेंट मार्केट में भी उस तरह से साइट पे रैपिडली स्टार्ट नहीं हुई, बट रिसेंटली कुछ वीक्स पहले rudn enclave की साइट पे जो डेवलपर हैं इसके जो एस आर एम सी को कंपनी है, उन्होंने U P D L urban planning and design limited, जिन्होंने पहले पास में गुलबर्ग ग्रीन्स को डिलीवर किया है, एक अच्छा प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया हुआ है, उन्होंने एज ए डेवलपर उसको हायर किया है। तो उसकी वजह से साइट पे अभी अगर आप विजिट करते हैं तो आपको साइट पे काफ़ी हद तक अच्छी डेवलपमेंट नज़र आती है। और आने वाले दिनों में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को जब रिंग रोड रावलपिंडी का इफ्तिताह होगा, जो पी एम इमरान खान करने वाले हैं, जब वो इफ्तिताह होगा तो इसकी मार्केट में बहुत अच्छा रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये एक स्मॉल स्केल की इन्वेस्टमेंट है, ज़्यादा बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं है। यानी कि जितना यहाँ पे आपको कनाल का प्लॉट मिलता है, आम सोसाइटीज़ में आपको पाँच मरले का प्लॉट मिलता है, लेकिन फिर भी जब इसकी डेवलपमेंट होगी, थोड़ा लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, तीन चार साल पाँच साल का टाइम लगेगा इसमें, जब ये डिलीवर होगा तो काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट्स होंगे, काफ़ी अच्छे इसके इन्वेस्टमेंट के आउटपुट्स होंगे और इसकी मार्केट में काफ़ी अच्छी प्रेजेंस हो जाएगी Rawalpindi Ring Road की वजह से, क्योंकि एक वाहिद सोसाइटी है इस वक्त Rawalpindi Ring Road के अलाइनमेंट के मुताबिक जो रिंग रोड को बीच में से बाई रिंग रोड इसको बाईपास करती है, यानी सेंटर से कट करके रिंग रोड आगे मूव करेगी। और अडियाला रोड का इंटरचेंज है वो ज़ीरो किलोमीटर डिस्टेंस पे होगा, यानी कि सोसाइटी के गेट के बिल्कुल सामने अडियाला रोड का इंटरचेंज होगा। इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा rudn enclave को ओवरऑल मिलेगा। So this was it from today. ये एक इंट्रोडक्टरी वीडियो थी rudn enclave के हवाले से। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह मैं ट्राई करूँगा कि rudn enclave की बाकी जो साइट की वीडियोज़ हैं प्लस जो इसकी डेवलपमेंट की वीडियोज़ हैं, ये बाकी चीज़ें हैं वो भी आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूँ, ताकि आप लोगों को rudn enclave में अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो आपको इसमें काफ़ी हद तक एक अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि rudn enclave जो प्रोजेक्ट है वो कहाँ पर वाक़ है और इसका ओवरऑल जो बैकग्राउंड है वो किस तरह का है। So this was it from today. अगर आपको rudn enclave में इन्वेस्टमेंट के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो Visit Our Website W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको मेरे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करना तो नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।